जी फ्रेंड, आप लोगों को Kusum kitchen vlog में स्वागत है। तो यहाँ पर मैं बॉयल आलू ले ली हूँ, एक के जी है दोस्तों। और यहाँ पर हाफ टी स्पून मैं जीरा पाउडर दे रही हूँ इसमें, और हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर दूँगी। देखिए दोस्तों, बहुत चटपटा रेसिपी है। और यहाँ पे मैं धनिया कटा हुआ धनिया दी हूँ और यहाँ पे मैं छः हरी मिर्च को बारीकी काट ली हूँ और काट कर उसमें दे दी हूँ। और यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून से ही कम मैं गोल मरीच का गुड़ा दी हूँ, गुड़ा पाउडर है दोस्तों। और हल्दी थोड़ा से एक चुटकी कलर के लिए और स्वाद अनुसार नमक। और चलिए इसको मिला लेते हैं। इसको बारीकी नहीं फोड़ना है, इसको थोड़ा गुठलीदार रखना है, क्योंकि ये पूरा मैश कर देने से ना इसका अच्छा नहीं होगा। तो इसको इसीलिए मैं हाथों से फोड़ रही हूँ। देखिए इसमें कुछ बड़े-बड़े आलू का ये रह गए हैं, तो इससे अच्छा रहेगा। इसको पूरा मैश कर दीजिएगा ना तो ये अच्छा नहीं रहेगा। तो ये चलिए हो गया तैयार। बस सिर्फ ऐसे ही उसको फोड़ना है आलू को। और यहाँ पे मैं अपने परिवार के अकॉर्डिंग आटा ले ली हूँ। तो यहाँ पे एक के जी आलू था तो मैं सात सौ ग्राम आटा ली हूँ। और यहाँ पे मैं सादा तिल एक चम्मच दी हूँ और एक चम्मच इसमें नमक दे रही हूँ, क्योंकि उसमें भी नमक पड़ा है, फिर आटा में भी नमक मिला लूँगी। गेहूँ का आटा है तो और अच्छा रहता है दोस्तों, बहुत मतलब अच्छा लगता है खाने में। और यहाँ पर चलिए आटा को अच्छे से मख लेते हैं। तो इसमें पानी थोड़ा थोड़ा ऐड कीजिएगा, एक बार नहीं ऐड कीजिएगा, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा। आटा हम लोग को रोटी का जैसे हम लोग सॉफ्ट आटा लगाते हैं वैसे ही आटा इसको लगाना है। और अच्छे से आटा को मसल के अच्छा से आटा का डो रेडी कर लेना है। तो देखिए मैं अच्छा से हाथों से उसको मिला रही हूँ। तो देखिए आटा का डो लमसम तैयार हो गया है। तो चलिए इसमें मैं सूखी आटा रखी थी, यहाँ हम लोग यहाँ परथन बोलते हैं सूखे आटा, तो उसको इसमें ले ली। और चलिए इसको गोल गोल लड्डू बनाते हैं। एक साइज में इसको हम लोग गोल गोल आटा को निकाल लेते हैं। उसके बाद इसमें मसाला को भरेंगे। इस तरफ से गोल पेड़ा को उठाकर और दोनों अंगूठा से उसको गड्ढा बनाइए और इसे गोल गोल घुमाते हुए बहुत अच्छा से गड्ढा बन जाता है। और इसमें जो आलू का हम ये तैयार करके रखे हैं फिलिंग, उसको इसमें भर दे रहे हैं। और देखिए इसको घुमाते घुमाते इसका अंगूठे के सहारे से इसका मुंह को हम लोग लग कर देंगे, क्योंकि आलू बाहर ना आए। बहुत क्रिस्पी और बहुत चटपटा ये बनता है।
ये बच्चों को टिफ़िन के लिए बना सकते हैं या आप लोग खुद ही खाना चाहें तो आप लोग अपने लिए बनाइए। बड़े बच्चे सभी को पसंद आएँगे ये रेसिपी। इसमें कोई झंझट नहीं है, कोई तामझाम नहीं है बेसी, बस आलू का मसाला तैयार करना है।
इसी तरफ़ से देखिए इसको भी हम आलू देकर भर लेंगे और इसको अंगूठा से ऐसे दबाते हुए, इसको गोल गोल घुमाते हुए इसके मुंह को लॉक कर लेंगे। बहुत अच्छा से लॉक हो जाता है दोस्तों, आलू बिल्कुल बाहर नहीं आएगा। आप जितना आलू देना चाहे उतना दे सकते हैं। बहुत मज़ेदार रेसिपी है दोस्तों। और ऐसे करके हथेली पर दबा लेंगे। आप इसको चाहे तो इसको बेल भी सकते हैं, बेल कर इसको पूरी के आकार में कर लीजिएगा। तो मैं सभी को भर लिए और चलिए यहाँ पर मैं ऑयल में इसको फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं सरसों ऑयल ली हूँ। आप जिस ऑयल में खाना पसंद करते हैं आप उसी ऑयल में फ्राई कीजिएगा। तो ऑयल को ज़्यादा गर्म मत कीजिएगा, गर्म कर दीजिएगा तो क्या होगा कि पूड़ी जब जाएगी इसके अंदर तो वो जलने लगती है और उसमें वो ये उठ जाएगा, मतलब उसका अच्छा नहीं होता है देखने में। और ऐसे इसको फ्राई कीजिएगा, मतलब बेसी गर्म नहीं, हल्का सा सुसुम ऑयल हो उसी में इसको रख दीजिए। और शुरू में गैस को स्लो रखिएगा और उसके बाद इसको फास्ट कर दीजिएगा गैस को। तो देखिए ये बहुत अच्छा एकदम खस्ता बनकर तैयार होगा और देखने में भी बहुत खूबसूरत, खाने में भी बहुत खूबसूरत बनेगा दोस्तों। तो देखिए ऐसे उलट पुलट करके पका लेना है और ये फूल फूल भी जाएगी।
तो देखिए कितना अच्छा ये फ्राई हो गया। तो इसीलिए इसको गर्म ऑयल में मत दीजिएगा, थोड़ा ऑयल ठंडा रहे तभी दीजिएगा। और जब ऑयल गर्म हो जाए दूसरा के बनाना हो तो उसको थोड़ा सा गैस को दो मिनट के लिए ऑफ कर दीजिएगा, उसके बाद इसको फ्राई कीजिएगा तो बहुत मस्त फ्राई होगा। तो देखिए दोस्तों हम ऐसे कर कर सभी को बना लेंगे। तो देखिए तो कितना अच्छा हुआ है ना गोल गोल, और बहुत क्रिस्पी होता है दोस्तों और खाने में भी बहुत अच्छा होता है। तो देखिए मैं तेल गरम हो गया था तो थोड़ा देर के लिए मैं दो मिनट के लिए गैस को ऑफ कर दी। और जब ये तेल ठंडा हो गया तो मैं इसमें दी हूँ, फिर भी तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है। तो आपको दिखाती हूँ पहले वाला का और इस वाला का रीज़न। तो देखिए डालते ही ये ऐसे हो गया। तो जब तेल ठंडा हो गया तो देखिए अब नहीं होगा। तो इसीलिए तेल ठंडा रहे, उतना गर्म नहीं रहे तभी दीजिएगा, ज़्यादा गर्म हो जाएगा तेल तो ये क्या होगा, ऊपर से पक जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। और गैस को थोड़ा पहले मैं ऐसे करके दो मिनट इसको गैस स्लो में पकाइएगा, उसके बाद इसको फास्ट कर दीजिएगा। तो ऐसे कर कर हम सभी पूड़ियों को बनाए और देखिए कितना अच्छा ये कचौड़ी बन के तैयार हुआ है।
बहुत अच्छा ये आलू पूड़ी लगता है दोस्तों, बहुत Tasty बनता है। तो देखिए दोस्तों कितना Tasty है और आइए दोस्तों खा लीजिए, बहुत Tasty बना हुआ था दोस्तों। तो उम्मीद करूँगी वीडियो आप लोग को अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय बाय दोस्तों।